आज के इस वीडियो में मैं आपको कॉपी पेस्ट करने का तरीका नहीं बताऊंगा, बल्कि दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप जस्ट रीड एक्सटेंशन का यूज करके कैसे जो है PDF इजीली बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपको YouTube पर पढ़ाने के लिए PDF बनाना है तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको एक गूगल क्रोम एक्सटेंशन अपने ब्राउजर में इंस्टॉल करना पड़ेगा। जो गूगल क्रोम एक्सटेंशन यूज करके हम PDF बनाने वाले हैं दोस्तों उस एक्सटेंशन का नाम है जस्ट रीड। तो दोस्तों इसे इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में टाइप करना होगा जस्ट रीड। उसके बाद दोस्तों आपको ऊपर में ही इसकी वेबसाइट मिल जाएगा, ठीक है। वैसे दोस्तों मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये लिंक डाल दूंगा। लिंक पे क्लिक करके दोस्तों आप इस पेज पे आ सकते हैं। इस पेज पे आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ऐड टू क्रोम के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ऐड टू क्रोम के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज पॉपअप होगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे आपको ऐड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर देना है। और जैसे ही दोस्तों आप ऐड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये एक्सटेंशन डाउनलोड होकर के आपके ब्राउजर में ऐड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि जस्ट रीड एक्सटेंशन यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब इसका काम क्या होता है और इसे कैसे यूज करना है और इसे यूज करके हम कैसे PDF बना सकते हैं, वो सब कुछ दोस्तों हम लोग डिटेल में स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहें। यानी कि यूट्यूब पर पढ़ाने के लिए हमें जो है एक PDF तैयार करना है, तो उसके लिए हम क्या करें, तो उसके लिए दोस्तों अब आपको क्या करना है, उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करके एक न्यू टैब ओपन कर लेनी है। न्यू टैब ओपन करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे टाइप करना है। मान लीजिए दोस्तों कि मुझे मैथ पढ़ाना है और उसके लिए PDF तैयार करना है, तो दोस्तों यहाँ पे मैं लिखूंगा top hundred math question and answer in Hindi और उसके बाद दोस्तों मैं एंटर कर दूंगा। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे ये चीज़ें लिख करके सर्च करेंगे तो दोस्तों आपके सामने बहुत सारी ऐसी वेबसाइट आ जाएगी जहां से दोस्तों आप जो है क्वेश्चन को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कॉपी पेस्ट करने का तरीका नहीं बताऊंगा, बल्कि दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप जस्ट रीड एक्सटेंशन का यूज करके कैसे जो है PDF इजीली बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर लेना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक शर्त ये है कि हो सकता है कि जब आप पहले लिंक पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों जब आप वेबसाइट पे जाएंगे तो दोस्तों हो सकता है कि वहां पर आपको अच्छा कंटेंट ना मिले, ठीक है। अगर अच्छा कंटेंट नहीं मिलता है तो दोस्तों आप क्या करेंगे, बैक आएंगे और बैक आने के बाद दोस्तों फिर आप यहाँ पे दूसरे वेबसाइट पे यानी कि दूसरे लिंक पे आप क्लिक करके दूसरी वेबसाइट पे जाएंगे। फिर दोस्तों आप वहाँ पे जो है क्वेश्चन को या कंटेंट को थोड़ा सा पढ़ेंगे, रीड करेंगे।
अगर लगता है कि हाँ ये कंटेंट आपके लिए अच्छा है, इस चीज़ को ही आपको पढ़ाना है, तो दोस्तों आप उस चीज़ का PDF बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं फिलहाल पहले लिंक पे क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। फिलहाल दोस्तों मैं पहले लिंक पे क्लिक कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे देख लूँगा कि यहाँ पे जो कंटेंट है वो किस तरह का है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो कंटेंट है ये कुछ इस तरह से है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें जो है कंटेंट मिल गया है, यानी कि जो चीज़ें हमें पढ़ाना है तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि इस वेबसाइट पे हमें मिल गया है, यानी कि टोटल हमें 40 क्वेश्चन यहाँ पे मिल गया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इस वाले आइकन पे क्लिक करना है। ये जो एक्सटेंशन का आइकन है आपको इस आइकन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हमने जो अभी एक्सटेंशन डाउनलोड करके इंस्टॉल किया है उस एक्सटेंशन को हमें क्या करना है, यहाँ से पिन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये एक्सटेंशन यहाँ पे शो होने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये जो वेबसाइट है ये बिल्कुल साफ सुथरा यहाँ पे आपको दिखने लग जाएगा। जब दोस्तों हम कोई वेबसाइट ओपन करते हैं तो हमें कुछ इस तरह का दिखता है। यहाँ पे कई सारे एड्स दिखते हैं, कई सारे अननेसेसरी चीजें दिखती है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि बहुत सारी जो है फालतू चीजें भी दिख रही है। लेकिन जैसे ही दोस्तों हम लोग इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों जो अननेसेसरी चीजें होती है, जो फालतू चीजें होती है, वो साइड हो जाता है। और ये सारी चीजें हटने के बाद दोस्तों फिर भी कुछ चीजें बच जाता है जिसकी जरूरत हमें नहीं होती है। तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, यहाँ पे डिलीट बटन पे क्लिक करना है। और इस डिलीट बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जब आप यहाँ पे माउस को लेकर के आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों ये सारी चीजें कुछ इस तरह से रेड कलर से हाईलाइट होने लग जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि मुझे ये नहीं चाहिए तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये डिलीट हो जाएगा। फिर नीचे आऊंगा, फिर जो नहीं चाहिए उस पर मैं क्लिक कर दूंगा तो वो चीजें यहाँ पे डिलीट हो जाएगी। इस तरह से दोस्तों हम लोग यहाँ से चीजों को डिलीट कर सकते हैं। थोड़ा सा हम लोग नीचे आएंगे और नीचे देखेंगे कि कोई ऐसा चीज है क्या जिसे हमें आ, कोई ऐसा चीज तो नहीं है जो हमें नहीं चाहिए। तो हम लोग नीचे आएंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सारी चीजें यहाँ पे है, ये मुझे नहीं चाहिए। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इन चीजों को यहाँ से डिलीट कर देंगे, ठीक है। इस तरह से हम लोग क्लिक करके इन सारी चीजों को डिलीट कर देंगे। इस तरह से दोस्तों हमें जो चीजें नहीं चाहिए उसे हम लोग डिलीट कर देंगे। इस तरह से दोस्तों जो चीजें हमें नहीं चाहिए उस चीज को हम लोग क्या करेंगे, इस डिलीट बटन से हम लोग डिलीट कर देंगे। अगर दोस्तों साइड में क्लिक करने के बाद फिर भी दोस्तों यहाँ पे ये रेड हाईलाइट हो रहा है तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस बटन पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से ये कंटेंट यहाँ पे हमें साफ सुथरा मिल जाएगा। अब दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से जो है चीज़ों को सेलेक्ट करना है। यहाँ से दोस्तों हमें कंटेंट को सेलेक्ट कर लेना है और फिर दोस्तों हम लोग यहाँ पे राइट क्लिक करके इस कंटेंट को कॉपी कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसे मिनिमाइज करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग एम एस वर्ड ओपन करेंगे।
और इस तरह से दोस्तों हम लोग एम एस वर्ड ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग ब्लैंक पेज ओपन करेंगे। ब्लैंक पेज ओपन करने के बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों ये वाला जो ऑप्शन है, ठीक है, कीप टेक्स्ट ओनली, इस पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इस तरह से ये कंटेंट कॉपी पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग बीच में क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम लोग फॉन्ट साइज वन सिक्स सिक्सटीन रख लेते हैं। और उसके बाद दोस्तों आप इसमें जो भी फॉन्ट अप्लाई करना चाहते हैं वो फॉन्ट आप इसमें अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है थोड़ी बहुत चीज़ों को फॉर्मेटिंग करनी है, यानी कि थोड़ी बहुत क्या करना है, चीज़ों को सजाना है। और चीज़ों को सजाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि यहाँ पे ये क्वेश्चन है हमारा, तो इसे हम लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसे कर देंगे रेड, ठीक है। अगर आप इसे बोल्ड करना चाहें तो आप यहाँ से इसे बोल्ड भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये सारे ऑप्शन आ जाते हैं और इसका यहाँ पे ये आंसर आ जाता है। तो यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों हम लोग आंसर को थोड़ा सा नीचे कर लेंगे, ठीक है। फिर दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, एंटर करेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पे हमारा ये सवाल रहेगा और इसे सेलेक्ट करके दोस्तों हम लोग यहाँ से इसे रेड कर देंगे। फिर दोस्तों यहाँ पे ये चारों ऑप्शन रहेंगे और फिर दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और एंटर कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों हमें क्या करना होगा, चीज़ों को थोड़ा बहुत सजाना होगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप चीज़ों को सजा लेंगे। और उसके बाद दोस्तों अगर आपको इसे PDF बनाना है तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल के ऊपर क्लिक करना है। फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट PDF, आपको क्रिएट PDF के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप इस PDF को जहाँ भी सेव करना चाहते हैं, जैसे कि मैं डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लूँगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं इसका कुछ भी नाम दे दूंगा। और उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से पब्लिश के ऊपर क्लिक करके इसे PDF में कन्वर्ट कर लूँगा। तो इस तरह से दोस्तों हमारा ये जो है एम एस वर्ड की जो डॉक्यूमेंट्स है ये PDF बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये हमारा जो है PDF बन चुका है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से इसे जूम कर देंगे और जूम करने के बाद दोस्तों हम लोग यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसे फुल स्क्रीन कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों अब हम लोग जो है यहाँ पे पढ़ाना शुरू कर सकते हैं। पेन टूल सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिख लिख करके ग्राफिक पेन टैबलेट से एक्सप्लेन करके इसे पढ़ा सकते हैं, इसे समझा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें दोस्तों बहुत ही आसान है, ठीक है। दोस्तों अगर आपको जीके पढ़ाना है, आपको जीके का PDF बनाना है तो दोस्तों इसके लिए आप क्या करेंगे, गूगल में टाइप करेंगे top hundred GK question and answer in Hindi और उसके बाद दोस्तों आपको एंटर कर देना है।
जैसे ही दोस्तों आप top hundred GK question and answer in Hindi लिख करके सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी वेबसाइट मिल जाएगी जहां पे दोस्तों आपको जीके के क्वेश्चन और आंसर मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप कोई भी एक वेबसाइट यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस वेबसाइट पे जो है हमें One Liner जीके मिल गया है। अब इसे अगर आपको PDF में कन्वर्ट करना है तो दोस्तों इसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, जस्ट रीड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर लेना है। और जैसे ही दोस्तों आप यहाँ क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये जो ये जो वेबसाइट है ये दोस्तों कुछ इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसमें से कुछ चीज़ों को डिलीट कर लेनी है, यानी कि जो चीज़ें आपको नहीं चाहिए उस चीज़ को दोस्तों आपको यहाँ से डिलीट कर लेनी है। और डिलीट करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे इस डिलीट बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों जो चीज़ें नहीं चाहिए उस पर क्लिक करके आप इस तरह से चीज़ों को डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि मुझे ये नहीं चाहिए, इसके ऊपर क्लिक करके दोस्तों हम लोग इसे डिलीट कर लेंगे। जिस चीज़ को आपको डिलीट करना है अगर आप उस पर माउस रखते हैं तो दोस्तों अगर वो चीज़ें, ठीक है, अगर वो चीज़ें रेड हो जाता है तो दोस्तों आप उस पर क्लिक करके उस चीज़ को डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों चीज़ों को डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से दोस्तों हमारा ये कंटेंट रेडी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, ऊपर आना है और ऊपर आने के बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से कंटेंट को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ से हम लोग कंटेंट को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग राइट क्लिक करेंगे, इसे कॉपी करेंगे और उसके बाद इसे मिनिमाइज करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट्स ओपन करेंगे और देन दोस्तों हम लोग यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ए जो लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक करके इस कंटेंट को पेस्ट कर देंगे। जब दोस्तों आप इस तरह से कंटेंट को कॉपी पेस्ट करते हैं, ठीक है, जब दोस्तों आप इस तरह से कंटेंट को यहाँ पे कॉपी पेस्ट करते हैं तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि यहाँ पे सिर्फ टेक्स्ट कंटेंट ही यहाँ पे पेस्ट होते हैं, जो इमेज होता है वो यहाँ पे पेस्ट नहीं होता है, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, बीच में क्लिक करना है, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करना है और उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से फॉन्ट साइज सिक्सटीन अप्लाई कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आप इसमें जो भी फॉन्ट अप्लाई करना चाहें वो फॉन्ट दोस्तों आप यहाँ से अप्लाई कर देंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आप इसमें से लाइनिंग स्पेस हटाना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ क्लिक करके इसमें से रिमूव लाइनिंग स्पेस, ठीक है, रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, इस पे क्लिक करके दोस्तों आप इसके बीच के जो गैप है, इसके बीच का जो स्पेस है उसे दोस्तों आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। और जब ये सारी चीज़ें सही हो जाएगी उसके बाद दोस्तों आप चाहें तो इसे फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, यानी कि इसे सजा सकते हैं। जैसे कि अगर आपको सवाल को रेड करना है तो दोस्तों आप यहाँ क्लिक करके सवाल को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से फॉन्ट कलर इसका चेंज कर देंगे। इसका आंसर का कलर चेंज करना है तो दोस्तों आप इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से भी चाहें तो दोस्तों आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ें चेंज करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, फाइल के ऊपर क्लिक करना है और देन दोस्तों आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट PDF, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है।
और उसके बाद दोस्तों आप डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप इसे जिस नाम से सेव करना चाहते हैं वो नाम आप डाल देंगे और उसके बाद दोस्तों आपको पब्लिश के ऊपर क्लिक कर देना है और इतना करते ही दोस्तों ये PDF आपका रेडी हो जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये हमारा PDF रेडी हो चुका है, ठीक है। अगर आपको इंग्लिश में बनाना है तो दोस्तों आप यहाँ पे हिंदी नहीं लिखेंगे। अगर आपको हिंदी में कंटेंट चाहिए तो दोस्तों आप यहाँ पे टाइप करेंगे top hundred MCQs question and answer in Hindi और उसके बाद दोस्तों आप एंटर कर देंगे। तो दोस्तों आपको बहुत सारी वेबसाइट मिल जाएंगे जहां से दोस्तों आप कंटेंट को, जैसा मैंने आपको बताया है, इस तरह से करके आप जो है MCQs की PDF बना सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों फिलहाल मैं इस लिंक पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़ के देख लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जस्ट रीड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप जस्ट रीड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पेज कुछ इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसमें कुछ ऐसी भी चीज़ें आ जाती है जो हमें नहीं चाहिए, तो उसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, डिलीट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर दोस्तों यहाँ से हम लोग चीज़ों को डिलीट कर देंगे कुछ इस तरह से। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि टेन क्वेश्चन का PDF हमें जो है मिल चुका है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, डिलीट बटन पे क्लिक कर लेना है और उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग माउस का पहिया घुमाते हुए नीचे तक कंटेंट को सेलेक्ट कर लेंगे कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों हम लोग इस पर राइट क्लिक करेंगे, इसे कॉपी करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग इसे मिनिमाइज करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग अपने लैपटॉप या पीसी में एम एस वर्ड ओपन करेंगे और उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ए, इसके ऊपर क्लिक करके इसे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग बीच में क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों फॉन्ट साइज यहाँ से, उसके बाद दोस्तों फॉन्ट साइज वन सिक्स सिक्सटीन रख लेंगे और उसके बाद दोस्तों जो भी फॉन्ट आप अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, वो फॉन्ट दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। इसका फॉन्ट साइज दोस्तों अगर आप और बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस तरह से बढ़ा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से लाइनिंग स्पेस कम करना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ से लाइनिंग स्पेस को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपका ये कंटेंट रेडी हो जाता है, ठीक है। फिलहाल दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने 10 क्वेश्चन का जो है एक डॉक्यूमेंट्स तैयार किया है। अगर दोस्तों आपको और क्वेश्चन इसमें ऐड करना है, आपको और क्वेश्चन पढ़ाना है, आपको 100 क्वेश्चन पढ़ाना है, तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, वापस से वेबसाइट पे जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको जो है ये नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको जो है दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ग्यारह नंबर से यहाँ पे सवाल आ गया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, दोबारा से जस्ट रीड के ऊपर क्लिक करना है और फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इस क्वेश्चन को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन सेलेक्ट करने से पहले हमें क्या करना होगा, जो चीज़ें हमें नहीं चाहिए उसे डिलीट करना होगा। और उस चीज़ को डिलीट करने के लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से डिलीट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करते जाएंगे तो ये सारी चीज़ें डिलीट होती जाएगी। और ये सब डिलीट करने के बाद दोस्तों वापस से हम लोग डिलीट बटन पे क्लिक कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से कंटेंट को सेलेक्ट करेंगे, कॉपी करेंगे, एम एस वर्ड में पेस्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप उस कंटेंट को यूज करके PDF बनाना चाहें तो PDF बना सकते हैं, PPT बनाना चाहें तो PPT बना सकते हैं। अगर आपको एजुकेशनल वीडियो बनाना है तो दोस्तों आप PDF का यूज करके एजुकेशनल वीडियो भी बना सकते हैं। और ये सारी चीज़ें कैसे करनी है इसका tutorial मेरे चैनल पे ऑलरेडी बहुत सारे बने हुए हैं, आप देख करके दोस्तों ये सारी चीज़ें सीख सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आज की इस वीडियो में जो भी चीज़ें मैंने आपको बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये tutorial पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर EdTech Mitra चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट tutorial में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।